हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का physics chapter two twelve electricity देखेंगे। तो चलिए देखते हैं हम लोग का Electricity होता क्या है। सबसे पहले देखते हैं electricity. It is the presence और और फ्लो ऑफ Charge, मतलब कि किसी भी आपका मान लीजिए क्या हम लोग का कोई मेटल का चीज़ है, ठीक है, या मेटल का चीज़ है कोई कंडक्टर, ठीक है, इसमें क्या है, इलेक् क्या है, इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, आप समझिए, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग का क्या है, कंडक्टर, उसमें क्या होता है, Charge का प्रेजेंस होना और Charge का, या तो Charge का प्रेजेंस होना या Charge का फ्लो होना, उसी को हम क्या कहते हैं, Electricity कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए Charge आया, Charge क्या होता है, Charge हम लोग क्या है देखते हैं, इसको क्यू किससे डिनोट करते हैं, Charge को क्यू से डिनोट करते हैं। It is the property of atom, जो भी हम लोग का एटम है, आ, जितना भी एलिमेंट हो किससे बनता है, एटम से बनता है। तो हम लोग का ये क्या है, Charge के किसका प्रॉपर्टी है, एटम का प्रॉपर्टी है। अब यहाँ पे देखते हैं, it may be positive और नेगेटिव। ये क्या हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है या तो नेगेटिव हो सकता है, Charge दो ही होते हैं, पॉजिटिव या तो नेगेटिव, ठीक है। Like charge repel and each other and unlike charge attract each other. हम लोग का जो लाइक Charge है वो क्या करता है, रिपेल करता है, जैसे प्लस और प्लस क्या करेगा, रिपेल करेगा एक दूसरे को, और अनलाइक Charge क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा एक दूसरे को, वही है। फिर क्या लिखा है, its SI unit is coulomb. Coulomb को किससे डिनोट करते हैं, सी से ही। Charge का जो एसआई यूनिट है वो क्या है, कूलम। ये सब आपके एग्जाम में एक एक नंबर के लिए पूछा जा सकता है, एसआई यूनिट क्या है, ये सब प्रॉपर्टी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब आगे क्या है, Charge ऑन वन इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन में Charge. देखिए यहाँ पे क्या है, we know that an electron possess negative charge. Electron में क्या होता है, नेगेटिव Charge होता है, प्रोटॉन में क्या होता है, पॉजिटिव Charge होता है, और न्यूट्रॉन फिर क्या होता है, न्यूट्रॉन में क्या होता है, हम लोग का कोई भी Charge नहीं होता, वो न्यूट्रल रहता है, ठीक है। फिर से समझिए, हम लोग का इलेक्ट्रॉन में कौन सा Charge होता है, नेगेटिव Charge होता है, प्रोटॉन में पॉजिटिव Charge होता है, न्यूट्रॉन में कोई भी Charge नहीं होता है। और ए वन इलेक् मतलब कि charge on one electron, a electron में कितना Charge होता है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। इसको आप हमेशा याद रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये ट्वेल्थ ट्वेल्थ में आप जाइएगा तो भी इसमें तो भी एक नंबर का ये आ सकता है, पूछा जा सकता है। आपके कंपटीशन एग्जाम में भी ये सब पूछा जा सकता है, टेंथ टेंथ के बोर्ड में भी आपका एक नंबर के लिए सब ऑब्जेक्टिव के ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि Charge का आ, मतलब कि इलेक्ट्रॉन का वैल्यू कितना, तो one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब देखिए number of electron in one coulomb of charge, मतलब कि एक कूलम Charge में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो एक एक कूलम में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, six point two five into ten to the power eighteen electrons होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, एटीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा, ये सब एग्जाम में आपका एक एक नंबर के लिए पूछा जा सकता है। कितने होते हैं, एक कूलम में कितने Number of electron in one coulomb of charge. एक कूलम Charge में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? Six point two five into ten to the power eighteen electrons होते हैं। अब देखिए अगर हम लोग से आ, पूछा जाए, ठीक है, ये हम लोग जैसे इसको हम लोग ने निकाला, अब ये फॉर्मूला से हम लोग निकालेंगे, Q बराबर एन ई, जहाँ Q क्या होता है हम लोग का Charge, N क्या होता है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, और E क्या होता है Charge ऑन वन इलेक्ट्रॉन। तो देखिए Q के प्लेस में क्या हो जाएगा, one C one coulomb equal to N into E. हम लोग को E का वैल्यू कितना हम लोग जानते हैं, इलेक्ट्रॉन का वैल्यू कितना है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, तो इसको लिख दिया हम लोग ने। अब देखिए हम लोग इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई में इक्वल टू उधर आएगा तो डिवाइड में यहाँ केवल एन बच जाएगा, सी से सी क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, कूलम से कूलम कैंसिल हो जाएगा। आपके इन दोनों के जब डिवाइड करेंगे तो हम लोग क्या आएगा six point two five into ten to the power eighteen electrons, ठीक है, इतना आ जाएगा हम लोग जब इसको सॉल्व करेंगे। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं Current. अब आते हैं हम लोग Current पे बात करते हैं। Current क्या होता है? The rate of flow of charge is known as current या Electric Current. अब यहाँ पे समझिए हम लोग Current किसको बोलते हैं ना, मतलब कि पर यूनिट कितना, मतलब कि पर यूनिट में कितना Charge हम लोग का किसी कंडक्टर में या मेटल में क्या होता है या वायर में क्या होता है, ये मतलब कि फ्लो होता है पर यूनिट टाइम में, ठीक है, पर यूनिट टाइम में कितना Charge हम लोग का फ्लो होता है। जैसे कि एक सेकंड में इसमें मान लीजिए एक सेकंड में इसमें कितना Charge फ्लो हो रहा है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Current कहते हैं। Current को आई से डिनोट करते हैं, Charge को क्यू से और टाइम को टी से। हम लोग का ये क्या हो गई है फॉर्मूला बन गया I equal to Q by T. ये सब फॉर्मूला आप हमेशा याद रखिएगा, I equal to Q by T और यहाँ पे Q equal to N, ये फॉर्मूला सब काम आएंगे आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने में। अब चलिए यहाँ पे देखते हैं ऐसा यूनिट ऑफ Current क्या होता है, एम्पियर। Current को किस किस में एम्पियर किस और किससे मेजर किया जाता है, एम्पियर से, एम्पियर से मेजर किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे जो एम्पियर के सबसे छोटे यूनिट है वो कौन कौन से, देखिए पहले यहाँ पे दिखा देता हूँ, वन मिली एम्पियर, यानी कि इसको हम लोग शॉर्ट में क्या लिखते हैं, एम और कैपिटल ए ना, इक्वल टू कितना होता है, टेन के पावर माइनस थ्री ए होता है, टेन के पावर माइनस थ्री ए। और वन माइक्रो एम्पियर जिसको हम लोग क्या लिखते हैं शॉर्ट में म्यू ए, ये कितना होता है ten to the power minus six A, mu देखिए यहाँ पे, ठीक है, म्यू को ऐसे लिखते हैं, ठीक है, म्यू है। अब यहाँ पे देखिए current is measured by ammeter, current को जो मेजर करता है उस डिवाइस उस डिवाइस को हम लोग क्या कहते हैं, Ammeter, ठीक है। अब चलिए हम लोग आगे देखते हैं Ammeter क्या होता है, Ammeter, ठीक है। Ammeter को Ammeter का सिंबल क्या होता है, ए, और यहाँ पे एक तरफ हम लोग का पॉजिटिव होता है, दूसरी तरफ हम लोग का नेगेटिव होता है। जो हम लोग का, और यहाँ पे और एक चीज़ ना, यहाँ पे Current का फ्लो होने का डायरेक्शन किधर होता है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन आपका किधर कर रहा है, इलेक्ट्रॉन के अपोजिट रहा है। अगर इलेक्ट्रॉन का कहाँ, मान लीजिए इसको हम लोग एक बैटरी से अगर जोड़ दिया जाए, ठीक है, बैटरी से अगर जोड़ दिया जाए तो Current कहाँ फ्लो करेगा, Current का डायरेक्शन किधर होगा। अगर मान लीजिए हम लोग का इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव है, ठीक है, मान लीजिए ना, मान के चल रही है हम लोग का बैटरी है। अब देखिए हम लोग का ये क्या, हम लोग कोई भी कंडक्टर है, ठीक है, यहाँ से देखिए प्लस है और ये नेगेटिव है। अब यहाँ पे समझिए जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन पे कौन सा Charge होता है, नेगेटिव Charge होता है। तो ये किसकी ओर आएगा, इधर आएगा, पॉजिटिव की ओर आएगा। किधर आएगा, पॉजिटिव की ओर आएगा, ना कि नेगेटिव की ओर आएगा, क्योंकि इधर आएगा तो ये क्या करेगा, रिपेल करेगा, क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव है, ये नेगेटिव Charge इसीलिए किधर आएगा, पॉजिटिव की तरफ आएगा, ठीक है, यहाँ, यानी कि इलेक्ट्रॉन कहाँ आ रहा है, इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन कहाँ है, इधर है। तो Current का डायरेक्शन इसके अपोजिट होता है, किधर होगा, इधर। अगर इलेक्ट्रॉन इधर आ रहा है, इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन इधर है, तो Current का डायरेक्शन आई से चलिए डिनोट कर देते हैं ना, Current को आई से करते हैं, तो Current का डायरेक्शन इधर होगा। समझ में आया। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं Ammeter में। Ammeter में बात करते हैं, Ammeter होता है क्या, ठीक है, ये क्या एक डिवाइस है जो Current को क्या करता है, मेजर करता है। अब यहाँ पे समझिए, it has low resistance, ये कैसा होता है, लो Resistance का होता है। It always connected in a series, और ये हमेशा कैसे किसमें कनेक्ट होता है, सीरीज में कनेक्ट होता है। अब यहाँ पे देखिए हम लोग ने क्या किया, सर्किट ले लिया है, यहाँ पे प्लस है, ये हम लोग का क्या Ammeter है, यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है, ठीक है, ये बैटरी हम लोग का, ठीक है। याद रखिएगा हम लोग Ammeter को कैसे कनेक्ट करते हैं सर्किट में। देखिए प्लस को, देखिए बैटरी का प्लस Ammeter का प्लस से कनेक्ट रहता है, और Ammeter का माइनस किससे रहेगा, इधर ये हम लोग का रहेगा बैटरी के माइनस से, ठीक है। ये हम लोग का बल्ब है, ये हम लोग का स्विच है। देखिए यहाँ पॉइंट है, इसका मतलब क्या है, ये स्विच ऑफ है, ठीक है। और अगर ये पॉइंट नहीं रहता, ठीक है, अगर पॉइंट नहीं रहता तो हम लोग क्या कहते हैं इसको, ये हम लोग का स्विच ऑन होता है। चलिए मैं कुछ और चीज़ समझा देता हूँ आपको। ये हम लोग का क्या है, स्विच है, ठीक है। अभी ये क्या क्लोज है, अगर ऐसा रहा, ठीक है, यहाँ पे ध्यान से देखिए, अगर हम लोग का ऐसा रहा तो ये हम लोग का क्या है, स्विच ऑफ है। अगर हम लोग का ऐसे बस रहा, मतलब ये क्या स्विच, स्विच क्या हम लोग का ऑन है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब चलिए हम लोग के क्या, हम लोग के बैटरी है। अब यहाँ पे समझते हैं, ठीक है, यहाँ से और हम लोग को इसमें क्या जानना था, देखिए हम लोग का ये बैटरी है, ये सब तो मैंने बता दिया। हाँ, और हम लोग का जो, हम लोग का जो Ammeter रहेगा वो कैसे रहेगा, सीरीज में कनेक्टेड रहेगा, ठीक है, सीरीज में हमेशा कनेक्ट रहेगा। तो हम लोग आज इतना ही टॉपिक देखेंगे, नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और भी टॉपिक के बारे में कुछ कुछ पढ़ेंगे। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.